राइधानी लखनों में बारिशों के साथ बिमारियों की दस सक बारिश के आते ही राइधानी लखनों में बिमारियों का बढ़ने लगा है ग्राफ राइधानी लकनों की ग्राविर शेत्रों में डाइरिया के मरीजों का ग्राव बढ़ चुका है डाइरिया डेंगू को लेकर स्वाजविभाग अलट मोट पर राइधानी में डाइरिया से एक युवक की मौद भी हो चुकी है नाइधने लगनों के लोगबंदू अस्पताल में मरीजों का ग्राफ लगातार बढ़ रहा लोगबंदू अस्पताल के OPD में डाया के मरीजों की संक्या में इस जाफा देखने को मिल रहा है जो फैलते हैं उसके लिए हम लोग अलर्ट हैं सारी दवाएं प्रशुन मात्रा में हैं और डेंगू के बात है अभी तक कोई ऐसा केस आया नहीं है लेकिन हमारे पैथॉल्जी में सारे लोग तयार हैं ब्लड टेस्ट के लिए भी और अगर बुखार का कोई भी मरीज आएग मिश्चित रूप से इस समय 15-20 प्रशाथ बच्चे विशेश रूप से आ रहे हैं जो ओपीडी में दिखा रहे हैं और ओपीडी के ही इलाज से ठीक होके वापज आ रहे हैं पिछल चौवीस घंटे में हमारे हाँ चार मरीज जो है डर्ट में वह बर्ती हुए है जो डियर मिश्चित प्रशाथ जो इस समयमें पानी भरा रहता है जल बचार होता है उससे एक तो पानी अपने इर्द इर्द न होने दे सब की जिमेधारी है यह उसमें जरूर कुछ जो जला हुआ मभी लेया जित्त हथने इस तरीके से लेका है इनों स्हें डाल धें न रहो नपन पाए ये खुद की भी जिम्हेदारी है मच्छर उसे बचाओ रखें मच्छर दानी जरका प्रयोग जरूर अफशे शुरू कर दें इससे मलेरिया डिंगु इससे बचाओ हो जाएगा हाथ धुले जब तक खाना खाने जा रहे हैं तो पिना हाथ धुले खाना नखाएं और प